स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Civil Onspot में। तो I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि ये वीडियो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आज हम जो water supply system होता है घरों में, तो आपको जनरली आपने देखा होगा कि कुछ पाइप्स क्या करी जाती हैं, कई बार सरफेस पे ग्राउंड पे बिछाई जाती हैं और कुछ पाइप्स कई घरों में आपने देखा होगा कि ये पाइप्स होती हैं रूफ्स के ऊपर बिछाई जाती हैं। तो आज हम बेसिकली देखने वाले हैं जो रूफ के ऊपर पाइप्स वगैरह बिछाई जाती हैं, किस तरीके से उनका जो वहाँ पे आप हम लोग देखेंगे कि layout को उसके प्रॉपर देखेंगे किस तरीके से उनको बिछाया जाता है। तो प्रॉपर जो वीडियो है इसको मैं तीन भाग में रखूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हर एक चीज़, उसके बाद में मैं कुछ आपको बताऊंगा कि यहाँ पे जो सिस्टम लगाया गया है उसके बेनिफिट्स क्या हैं, और उसके बाद में कुछ जो यहाँ पे प्रॉब्लम्स वगैरह हैं उसको हम लोग देखेंगे, कॉस्ट फैक्टर वगैरह क्या है कि यहाँ पे अगर आपको ऐसी इंस्टॉलेशन करवानी हो तो आपको इकोनॉमिकल रहेगी या एक्सपेंसिव रहेगी, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो I hope आप सब वीडियो को एंड तक देखेंगे। तो गाइस चलते हैं ऊपर छत पे जाके इसको देखते हैं रूफ रूफ पे। तो तब तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Bell Icon को प्रेस कर दें ताकि जब भी हमारी न्यू वीडियोज़ आएँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो टॉप से पहले सबको आपको दिखा देते हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है water टैंक जो देख सकते हो, दो water टैंक यहाँ पे लगे हुए हैं सामने, आप देख सकते हो दोनों water टैंक को। हालांकि यहाँ पे एक और water टैंक का भी इंस्टॉल किया जाएगा जो गर्म पानी के लिए इंस्टॉल किया जाएगा, तो उसको जैसे इंस्टॉल किया जाएगा उसकी वीडियो हम अलग से लेके आएंगे। अभी फ़िलहाल हम बात कर लेते हैं इन दो water टैंक की, किस तरीके से इनकी इंस्टॉलेशन करी गई है। तो सबसे पहले इस water टैंक के पास हम लोग चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो I S O nine zero zero one two thousand fifteen से सर्टिफाइड है ये, जो यहाँ पे ये water टैंक यूज़ करा गया यहाँ पे, तो काफ़ी मजबूत है। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे आप मेन देख सकते हो, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसका जो पानी के कनेक्शंस हैं वो नीचे जो टंकी आपने देखी थी नीचे, इससे पहले मेरी वीडियोस अगर आपने देखी हैं तो वहाँ से इसकी पानी की टंकी ऊपर लाई गई है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये इसका मेन सप्लाई की जो पाइप यहाँ पे टंकी में लेके गए हुए हैं, यहाँ पे ये वाली पाइप आप देख सकते हो। तो इस पाइप को आप देख रहे हो यहाँ पे नीचे जो ये पाइप है, तो ये रही जो मेन सप्लाई की पाइप है। मेन सप्लाई की पाइप अगर मैं बात करूँ तो ये वाली पाइप जो आपकी सेंटर वाली, तो ये सेंटर की पाइप जो ये वाली पाइप है, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये आपकी मेन सप्लाई की पाइप है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ ये वाली पाइप की, आप जो ये वाली पाइप देख रहे हो ये गर्म पानी की पाइप है आपकी, और ये यहाँ से ऊपर जब जैसे ही टंकी इंस्टॉल की जाएगी वो पीछे इंस्टॉल करी जाएगी। वहाँ पे यहाँ पे एक टंकी ऑलरेडी आप देख सकते हो पीछे है, तो उसी water टैंक के पास में एक और टैंक छोटा इंस्टॉल किया जाएगा गर्म पानी के लिए। तो उससे ये पानी जो आप देख सकते हो यहाँ से जो पाइप है, ये वाली पाइप की अगर मैं बात करूँ, ये वाली जो अभी पाइप आप आगे देख रहे हो, तो ये पाइप जो है पीछे से पानी लेके आएगी। यहाँ पे एक नीचे बाथरूम है यहाँ पे, तो जिसकी पाइप्स यहाँ से चढ़ाई चढ़ाई गई हैं तो बाथरूम के बीच में से, और जो पानी की पाइप है ये साथ में दीवार के, उसी दीवार के साथ में से बाहर से water टैंक से आ रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ से जो टंकी में पानी आ रहा है तो उसका ओवरफ्लो निकालने के लिए यहाँ पे प्रॉपर एक पाइप प्रोवाइड करी गई है। तो इस पाइप को आप देख सकते हो आगे यहाँ पे, तो अभी इसको प्रॉपर किया जाएगा यहाँ पे।
उसके बाद में बात कर लेते हैं टैंकी के बीच में जो सप्लाई आएगी तो यहाँ से जो सप्लाई है, आप देख सकते हो कि यहाँ से सप्लाई जाएगी आगे। और सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग इस बॉल की। इस बॉल की अगर मैं बात करता हूँ तो ये आपका बॉल प्रोवाइड करा गया, यहाँ पे ये प्रोवाइड करा गया आपके बाथरूम के लिए। तो यहाँ से अब बॉल को आप ऑन करेंगे तो अभी अगर मैं बात करूँ तो ये अभी क्लोज़ है तो इसको अगर बाद में जब इसको ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो ऐसे करके ओपन किया जाएगा तो इसमें से पानी चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी इसको क्लोज़ ही रखते हैं। तो यहाँ से ये पानी को लेके जो नीचे जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाली पाइप जो है, ये पानी को नीचे लेके जा रही है बाथरूम में। उसके बाद बात कर लेते हैं दूसरी का, दूसरे बॉल की। इस बॉल की अगर मैं बात करूँ तो ये बॉल आप देख सकते हो इस तरफ़ लेके जा रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये पानी की सप्लाई है। डायरेक्टली अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो आपको डायरेक्टली सप्लाई भी मिलेगी, डायरेक्ट सप्लाई भी मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो एक तो जो सप्लाई है, सॉरी, एक यहाँ पे जो पाइप पीछे पानी डायरेक्ट लेके आ रही है तो वो पाइप यहाँ से डायरेक्ट टंकी को पानी दे रही है और डायरेक्ट सप्लाई आपको किचन में भी मिलेगी इसकी, जो आपकी नीचे वाटर टैंक नीचे प्रोवाइड करा गया है, यहाँ पे टंकी जिसको हम बोलते हैं, नीचे जो बढ़िया आपको वाटर टैंक प्रोवाइड करा जाता है तो ज़मीन में तो उससे डायरेक्ट भी आपको मिलेगा या डायरेक्ट सप्लाई का पानी आएगा तो उसका कनेक्शन भी डायरेक्टली मिलेगा। तो आप देख सकते हैं डायरेक्ट भी पानी उस तरफ़ किचन में जाएगा और बाद में टंकी का पानी भी इसी पाइप के थ्रू जाएगा। अगर टंकी का पानी चाहते हैं आप तो यहाँ से जाएगा, अगर डायरेक्ट पानी चाहिए तो यहाँ से, दोनों की सप्लाई यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरफ़ भी गर्म पानी के लिए जो पाइप है यहाँ से उस तरफ़ से भी आ रही है। और ये यहाँ पे टंकी के पानी जो है यहाँ पे, ये वाले पानी की अगर हम बात करें तो टंकी का पानी अभी जो मैंने आपको बोला इस पाइप के थ्रू टंकी का पानी जाएगा और इसका बाल ये यहाँ पे प्रोवाइड करा गया है। अब बात कर लेते हैं उस तरफ जाके प्रॉपर मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे layout बिछाया गया है इस तरीके से और यहाँ पे आप देख सकते हो प्रॉपर इन दोनों पाइप्स का आप देख सकते हो एयर वगैरह निकालने के लिए भी ऊपर प्रोवाइड कर दिया गया है इनको। तो ये इसकी मेन सप्लाई की पाइप है जो टंकी से आ रही है और ये आपका मोटर का पानी आ रहा है, फ्रेश water जिसको हम लोग बोलते हैं, और ये आपके गर्म पानी के लिए पाइप यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अभी अभी पीछे की तरफ चलते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पे तीन पाइप्स आपकी पीछे की तरफ जा रही हैं, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। एक तो आपकी जो मेन सप्लाई की पाइप है वही पीछे जा रही है, गर्म पानी की पाइप आ गई और ये पीछे से जो पानी आ रहा है, ठीक है। तो इन तीनों का पानी की पाइप सब यहाँ से हम लोग पीछे देखते हैं इनका प्रॉपर, तो इनको हम पीछे देखेंगे। जो आप देख सकते हैं यहाँ से इनको वेंट प्रोवाइड करा गया और इस तरीके से यहाँ पे लाया गया इनको। तो सेम यहाँ से आप देख सकते हो सप्लाई की पाइप जो है मेन सप्लाई यहाँ पे इस, इस वाटर टैंक में जो टैंकी है इसमें प्रोवाइड करी गई है। ये इसके ओवरफ्लो निकालने के लिए जो पाइप्स प्रोवाइड करी गई है। तो ये ओवरफ्लो यहाँ से आप देख सकते तो यहाँ पे जो ओवरफ्लो की पाइप आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। अगर मैं बात करूँ तो ये वाली पाइप जो अभी आप देख रहे हैं तो इसमें जो नीचे का जो बाद में अगर आपको फ्यूचर में कोई एक्सपांशन करना है, यहाँ पे बाथरूम्स वगैरह आपको बनाने हैं, तो उसके लिए ये पाइप प्रोवाइड करी गई है। तो इसके साथ ये वेस्ट को कैरी करेगी पाइप। इसके साथ में एक और पाइप यहाँ पे थी जो इसके बीच में अभी सेटल कर दी गई है। तो ये पाइप जो उसके बीच में सेट करी गई है ताकि ओवरफ्लो सीधा नीचे ले जा सके। तो बाकी चीज़ें आपने यहाँ पे देख ली, मैंने आपको बता ही दिया कि इस तरफ यहाँ पे एक बाथरूम वगैरह है, उस तरफ बाथरूम यहाँ पे अगर मैंने अभी आपको बताया जो, तो यहाँ पे भी एक बाथरूम है। उसके बाद अगर बात करें तो वॉल्स आपने देख लिए, ये वाला वॉल जो प्रोवाइड करा गया है यहाँ पे इस बॉल के थ्रू यहाँ पे इस वाले बाथरूम्स का पानी आप प्रॉपर नीचे लेके जा सकते हैं और इस बॉल को ओपन करेंगे तो इस वाले जो साइड में उस तरफ बाथरूम है उसके लिए प्रोवाइड करा गया है। जी अगर हम बात करें अब यहाँ पे, अब हम बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ें यहाँ पे अच्छी प्रोवाइड करी गई हैं। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो आपने बॉल्स प्रोवाइड करे गए हैं ये काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे बॉल्स के थ्रू हमें फ़ायदा ये होगा, ये बॉल जो प्रोवाइड करे गए हैं यहाँ पे अगर किसी एक चीज़ में प्रॉब्लम आती है, लेट सपोज दैट कि आपके किचन की पाइप जो है ब्लॉकेज हो जाती हैं, ये वाली पाइप्स जो आगे जा रही हैं ये ब्लॉक होती हैं, तो आपको सिर्फ ये वाला बॉल यहाँ पे क्लोज़ कर देना है, किचन का पानी यहाँ से बंद हो जाएगा, बाकी की सप्लाई में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जो आपकी बाकी की सप्लाई है वो प्रॉपर चलती रहेगी, आपके बाथरूम्स पीछे का पानी प्रॉपर चलता रहेगा। तो इससे क्या है कि आप एक चीज़ को बंद करके उसको प्रॉपर सही तरीके से करवा सकते हैं। अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, यहाँ पे अगर कॉस्ट की बात करूँ मैं तो इस तरीके से अगर आपको इंस्टॉलेशन करवानी है बॉल्स वगैरह का तो ये थोड़ा सा अगर मैं बात करूँ तो इकोनॉमिकल नहीं है, एक्सपेंसिव रहता है आपका, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो चार बॉल्स वगैरह प्रोवाइड करे गए हैं। अभी और दो बॉल वगैरह जब यहाँ पे उसका गर्म पानी का टैंक यहाँ पे सेट किया जाएगा तो और यहाँ पे लगेंगे, तो उससे थोड़ा बहुत ये क्या हो जाता है, एक्सपेंसिव हो जाता है, तो आप देख सकते हैं। बाकी आप बात करते हैं कि यहाँ पे कौन सी चीज़ें जो हैं इन्होंने सही नहीं करी हुई हैं। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बाकी की चीज़ें सब बढ़िया है, ये यहाँ पे layout प्रोवाइड करा गया है, ये हमें कुछ ज़्यादा सही लगा नहीं। अगर मैं बात करूँ आप भी अपने कमेंट्स बताइएगा। यहाँ पे जो layout अगर आप देखो तो बिल्कुल छत के बीचों बीच से यहाँ पे layout है, इस तरफ पे भी जो layout प्रोवाइड करा गया है यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी बीच में ही है तकरीबन, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं पानी की बात करूँ तो जो लेंटर का पानी यहाँ से छत का है निकालने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो प्रोवाइड करा गया यहाँ पर एक जो है तो इसके थ्रू पानी नीचे लिया जाएगा। अब इसको काटेंगे तो यहाँ से इसको अगर इसको या, या अब जब जो लोग जब इसको प्रोवाइड करेंगे, इसको जब पैचेस वगैरह मारेंगे तो पानी के निकलने की कुछ समस्या आ सकती है यहाँ पे। इसके थ्रू यहाँ से जो इन्होंने कनेक्शन प्रोवाइड करे गए हैं, अगर ये कनेक्शन यहाँ से ना प्रोवाइड करके यहाँ से प्रोवाइड किए जाते, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से अगर प्रोवाइड किए जाते और इस तरीके से इस कोने से लेके साइड साइड पे घुमा के वहाँ पे लिए जाते तो आई थिंक ये बेस्ट रहता, ताकि क्या हो सकता है इससे कि जो आपका पानी है प्रॉपर वो निकल सकता था यहाँ पे। दूसरा जो सेंटर में पाइप्स हैं उसका तो चलो किचन इनकी इस तरफ है तो वो प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, तो इसको पाइप्स को थोड़ा बहुत उठा सकते हैं बीच में से और बाद में उसके ब्रिक्स वगैरह को निकाल के पानी को आगे हम लोग मूव करवा सकते हैं। तो ये एक चीज़ जो मेरे को अच्छी नहीं लगी। अगर आप भी अपने कमेंट्स वगैरह में बताइए कि आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगी और कौन सी इसमें जो प्रॉब्लम्स वगैरह आपको देखने को मिली। तो अगर गाइज़ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you.